एक तरफ जहाँ मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम का अयोध्या में भव्य मंदिर आकार ले रहा है, वहीं मध्य प्रदेश के मंडला जिले के स्थित उनके पुत्र लवकुश की जन्मस्थली सीता रपटन के अस्तित्व पर संकट मंडराने लगा है। शासन प्रशासन की उदासीनता के कारण अब जीर्ण शीर्ण हालत में है। जहाँ कभी पर्यटकों का मेला लगा रहता था, अब वहाँ पर हर तरफ सन्नाटा पसरा हुआ है। संकट में सीता रपटन का अस्तित्व, जहाँ श्री राम के पुत्रों का हुआ था जन्म, वहाँ आज भी होता है पाप और पुण्य का फैसला। आप भी देखिए वाल्मीकि आश्रम की दुर्दशा। मध्य प्रदेश के मंडला जिला मुख्यालय के करीब 18 किलोमीटर की दूरी पर सीता रपटन एक दर्शनीय स्थल है, जो अब तक शासन प्रशासन की नज़रों में होते हुए भी ओझल है। बिछिया विकासखंड के अंतर्गत आने वाले ग्राम पंचायत जाकनाथर के अंतर्गत सीता रपटन, जो सुरपन नदी के तट पर सैकड़ों वर्षों से कार्तिक माह की पूर्णमासी को मेले का आयोजन किया जाता है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार यहाँ पर वाल्मीकि आश्रम में लव, कुश और सीता माता रहा करती थी और इसी स्थान से सीता माता धरती में समा गई थी। इस अद्भुत स्थान पर चारों धाम के मंदिर भी मौजूद हैं। यहाँ पर एक ऐसा वृक्ष भी है जिसका नाम ही नहीं है, जिसको लोग अनजान वृक्ष बोलते हैं। इस पेड़ के बारे में यहाँ के स्थानीय लोगों की मानना है कि इस वृक्ष को पाप और पुण्य का रास्ता भी बताया है। वृक्ष के तने के बीच दो तने जुड़े हुए हैं, जिसके नीचे से लोग निकलकर अपना पाप और पुण्य देखते हैं। इस अद्भुत और अलौकिक स्थान के बारे में हमने क्षेत्र के राष्ट्रपति पदक से सम्मानित सेवानिवृत्त शिक्षक रोहिणी प्रसाद शुक्ला से चर्चा की।
नाम कैसे पड़ा?
सीता रपटन इसलिए नाम पड़ा, यहाँ पर जो सीता जी के जो बच्चे हैं लव कुश, उनको रिपटाती थी, आगे फिसलना बना हुआ है, तो इस नाम से जो है सीता रपटन नाम बस गया है। एक्चुअली इसका नाम राजस्व ग्राम जो है रेवथा है और धार्मिक नाम जो है वो सीता रपटन है। नहीं, यहाँ तो अब हम हम लोग जानते हैं, हमारे आजा परपाजा वगैरह सैकड़ों वर्षों से यहाँ निवास रत रहे हैं। वो भी जैसा आज है जे वैसा पहले ही से वो भी जानते हैं। यहाँ पर शासन प्रशासन का कोई योगदान आज तक नहीं रहा। यदि शासन प्रशासन का योगदान रहा होता तो आज ये स्थान जो है बहुत पुराना स्थल है, बहुत आगे हो गया होता।
यहाँ पे जो धार्मिक मानता है उसके आधार पे यहाँ ग्रंथों में इनका वर्णन है कहीं?
हाँ, इसका जो है नर्मदा कल्पावली में है इसके इसका विवरण जो है, और रामायण में जो है मधुबन के नाम से इसको जो है गुप्त नाम से इसको फेमस किया गया है। तो है अब मधुबन के नाम से जो है तो वो फेमस नहीं हो नहीं हो पाया। मधुबन के नाम से बहुत से मधुबन हैं, इसलिए जो है शायद इस तरफ नज़र ना पड़ी होगी शासन प्रशासन या पब्लिक की, इसलिए ये पीछे।
सिर्फ पंचायत है, पंचायत में थोड़ा सा मेला का ठेका होता है, उसमें मूर्तियाँ वगैरह का रंग पेंट कलर रोशन उसमें किया जाता है और ज़्यादा लंबा ठेका भी नहीं देता, थोड़ा बहुत ठेका है। इसलिए जो है ज़्यादा यहाँ कोई काम नहीं हो पाता और शासन प्रशासन से इस ओर जो है कोई ध्यान नहीं दिया गया आज तक।
तो आप लोगों के द्वारा क्या पहल नहीं की गई है कि यहाँ ध्यान दिया जाए?
नहीं, हम लोगों के द्वारा जो है बहुत पहल की गई है। मुख्यमंत्री जी के पास जो है इसकी फ़ाइल भी गई है, लेकिन फ़ाइल कुछ दिन चलती रही कि हाँ हो जाएगा, बाद में पता चला कि वो फ़ाइल जो है दब गई। जो भी पुजेरी यहाँ है वो अपने स्वयं अपने विवेक से करते रहे हैं और आज भी कर रहे हैं, लेकिन शासन को इस ओर ध्यान देना चाहिए। यहाँ का जो है मेन जो है वाल्मीकि जी का आश्रम है। सीता जी के दूसरे वनवास की कहानी है। जब धोबी के बाद जो कहानी जोड़ी गई है, मतलब इनको जो सीता जी को वन में छोड़ा गया था, मधुबन में छोड़ा गया था, और वो वाल्मीकि जी के आश्रम में जाके रही हैं। वही जे जो है वाल्मीकि जी का आश्रम है। सीता जी की कुटिया आप एक और वहाँ देखे होंगे, वहाँ पर सीता जी का निवास स्थल है। उसके बगल में एक स्थल और है, लव जन्म स्थल, जहाँ लव जी का जन्म हुआ, कुछ तो बनाए हुए हैं। और वाल्मीकि आश्रम जो है आपने यहाँ देखा, वो वाल्मीकि जी का आश्रम है। और ये आप स्पॉट यहाँ जो देख रहे हैं, ये सीता पाताल प्रवेश स्थल है, यहाँ पर सीता जी जो।
सीता रपटन तीर्थ जो है ये बहुत पुराना है और यहाँ पर नर्मदा परिक्रमावासी आके रुकते रहे हैं। और नर्मदा परिक्रमा की जो <clears throat> तीर्थों की सूची है उसमें सीता रपटन का नाम है। अब साथ ही हम यदि देखें वहाँ तो सीता रपटन में जो विशाल चट्टान है उस पर अनेक देवीय प्रमाण हैं, जैसे भीमसेन का पैर का होना, सीता कुटी का होना, प्रसव काल के दौरान वहाँ प्रकृति स्वयं बता रही है, पत्थरों के रूपों को देखने से, रंगों को देखने से पता चलता है। और साथ ही साथ वहाँ पर वाल्मीकि जी का आश्रम है और सीता माता की चौक भी वहाँ पर है। और साथ ही साथ ये लवकुश की कथा और वाल्मीकि से जुड़ी हुई कथा वाला ये स्थान है। तो लोगों की मान्यता भी है कि ये वाल्मीकि आश्रम रहा है यहाँ और साथ ही लवकुश का जन्म हुआ है, ऐसी मान्यता मानते हैं लोग और ये कथा जो है बार बार लोगों को सुनाते हैं। तो जहाँ आस्था है, जहाँ श्रद्धा है और जहाँ भक्ति है, वहाँ पर ईश्वरीय सत्ता विद्यमान रहती है। और इस क्षेत्र का सीता रपटन स्थान प्रसिद्ध तीर्थ स्थान है, सदियों से प्रसिद्ध रहा है। तो जिस प्रकार मंडला जिले के पुरातात्विक धरोहरों को संवारा जा रहा है, सजाया जा रहा है, उनको सुरक्षा दी जा रही है, इसी तरह सीता रपटन को भी एक पवित्र तीर्थ स्थल बनाए और उसे सुरक्षा प्रदान करें। रामानुरागी संत त्यागी महिमा में सीता रपटन की महिमा का उल्लेख है। ये पुस्तक में स्वयं लिखा और इसकी हजारों प्रतियां जो हैं निःशुल्क मैं वितरित किया हूँ। अब वो गीत आपको सुना रहा हूँ जिसमें सीता रपटन का वर्णन है। राम लव कुश कथा विस्तारी है, सीता रपटन की महिमा न्यारी है। सीता रपटन मोक्ष का द्वारा, बहती जहाँ सुरपन जल धारा। साधु संतों की यहाँ बलिहारी है, रेवा मई।
यह भी मान्यता है कि लवकुश जिस पत्थर पर खेला करते थे उस जगह पर आज भी फिसलन है। लोग वहां जाकर फिसला करते हैं, जिसको रिप्टन भी बोला जाता है। इसलिए इस जगह को सीता रिप्टन कहा जाने लगा। यहाँ के पुजारी मुकेश पांडे ने बताया कि यहाँ मान्यताओं के आधार पर सैकड़ों वर्षों से इस जगह पर लोग दर्शन के लिए आ रहे हैं। वहीं मंदिर के रखरखाव और पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए उन्होंने इसे पर्यटन स्थलों में शामिल करने की मांग की।
बाबा जी, आप बताइए कि यहाँ पे कब आपको पता चला कि यहाँ पे पाताल है?
आज के दस साल पहले पूर्व से यहाँ हम लोग यहाँ कीर्तन करके आते थे और बैठ के देखते थे। तो उसके उपलक्ष्य में सब लोग मिल करके इसको साफ करके इस कुटिया को बनाए गए हैं। पाताल प्रवेश को साफ किया गया है।
तो इसका ये पाताल प्रवेश का इसका एक द्वार सुनते हैं, यहाँ से 15-20 किलोमीटर दूर रामनगर महल है।
जी।
गौड़ वंशज राजा जो रहते थे वहाँ पे जाके खुलता है। कहाँ तक सच्चाई है इसकी?
हाँ, सही है। ये जो सुरंग है ये चारों तरफ थे, अभी एक सुरंग ही चालू है और तीन को बंद कर दिए हैं।
अच्छा, तो ये कहाँ तक जाता है ये?
इसका तो ये अब कहाँ तक जाता है इसको नहीं कैसे रामनगर जाता है कि और नदी तक जाता है कि मैया तक जाता है, पूरा तो हम तो बांस डाल के भी देख लिए महाराज जी, लेकिन इसका पता ही नहीं लग रहा है, बहुत अथाह है।
तो आप कितने वर्षों से इसके अंदर हैं?
अब दस साल पहले से तो ये हुआ, तो ये बीस महाराज जी पच्चीस बीस पच्चीस साल हो गए।
आप गुफा के अंदर?
हाँ।
यहाँ सीता रपटन में एक ऐसा पेड़ पाया जाता है जिसका नाम ही नहीं है। यहाँ पे कुछ लोग हैं, उन लोगों से जानते हैं कि ये पेड़ क्या है और जिससे मानता है इस पेड़ की, उनके बारे में जानते हैं ग्रामीणों से। यहाँ पे जो पेड़ है, इस पेड़ का नाम अनजान कैसे पड़ा?
सर, हमारे जानने में ये पता चला है कि मतलब हमारे जो पूर्वज थे पंडित जी महाराज, उनका कहना ये था कि इस पेड़ का नाम अभी तक किसी को पता नहीं है। और जब इस पेड़ का नाम पता नहीं था तो उन्होंने क्या किया कि इस पेड़ को अनजान का नाम दे दिया।
मतलब उनको भी नहीं पता है कि इस पेड़ का नाम वास्तव में है क्या। और देखा जाता है, अभी तक देखा जाता है, हमारे जानने में हमने जहाँ तक देखा है तो ये पेड़ एक यहाँ मिलेगा आपको, एक सीता कुटी में नीचे है, और अगला पेड़ हमने देखा है काले पहाड़ में। तो ये तीन पेड़ हमें यहाँ देखे हैं, बाकी जंगल में हमने बहुत सारी कोशिश की है देखने की, पर हमें ये पेड़ अभी तक मिला नहीं है।
मतलब ये पेड़ दुर्लभ प्रजाति का है और यहीं पे ही पाया, मतलब धार्मिक स्थल में ही मिल रहा है, बाकी जगह नहीं मिलता, जंगल में नहीं पाया जाता।
हाँ, ये दुर्लभ प्रजाति का पेड़ है और यहीं पे मिल पाया जाता है जी, धार्मिक स्थल में। और जैसे यहाँ भगवान के पीछे है, वहाँ भी भगवान के पीछे है, वहाँ भी आप जाएंगे तो एक सिद्ध मूर्ति है, उसके पीछे ये पेड़ पाया गया है।
तो इसका नाम अभी तक किसी को नहीं मालूम।
किसी को नहीं मालूम, ना कोई नहीं जानता, इसलिए इसका नाम अनजान रख दिया गया है।
वहीं ग्राम पंचायत जगन्नाथर के उप सरपंच गणेश प्रसाद ने बताया कि कार्तिक पूर्णिमा पर तीन दिवसीय मेला आयोजित किया जाता है, जिसमें पंचायत द्वारा खास व्यवस्था की जाती है।
हमारे साथ हैं ग्राम पंचायत जगन्नाथर के उप सरपंच। इनसे अपन जानना चाहेंगे कि क्या व्यवस्था है सीतारपटन मेले को लेके और यहाँ पे जो तीर्थ स्थल है उसके बारे में क्या मानता है। तो आप उप सरपंच हैं तो आपको यहाँ के बारे में क्या सुविधाएं दी जा रही हैं पंचायतों से और क्या व्यवस्थाएं आपके यहाँ है और आगे और क्या व्यवस्था दी जाएंगी?
जी। क्या है, सीतारपटन जो है ग्राम पंचायत जगन्नाथर के अंतर्गत जो है आता है और ये सुरपन नदी के किनारे जो है रमणीय स्थल चट्टान है। यहाँ पे जो है तीन दिवसीय कार्तिक मास पूर्णिमा को मेला भरता है और यहाँ पे जो है पंचायत द्वारा जो है साफ सफाई और लाइट और पानी की व्यवस्था की जाती है और यहाँ पे सैकड़ों वर्षों से जो है मेला भरता आया है और ये धार्मिक एवं तीर्थ स्थल है।
तो और यहाँ पंचायत के द्वारा क्या-क्या सुविधाएं बाहर से दूर दराज से जो लोग आते हैं उनके लिए पंचायत क्या व्यवस्थाएं कराएंगे?
हाँ, अब यहाँ पे जो है पानी एवं शौचालय की समुचित व्यवस्था है और जो रात में जो है लाइट वगैरह की व्यवस्था ये भी पंचायत द्वारा दी जाती है।
अच्छा, यहाँ पे अभी देखें हम लोग के मंदिर में पुताई चल रही है और, और भी और धार्मिक स्थल है नीचे, वहाँ पे पुताइयाँ चल रही हैं। तो क्या इसका जो है पंचायत करा रही है कि यहाँ के लोग स्वयं करा रहे हैं, स्थानीय लोग?
हाँ, यहाँ पे जो है वो पंचायत उस तरफ जो है जहाँ पे वो घोड़े वगैरह की फ़ोटो हैं और सीता मैया की जो फ़ोटो है वहाँ पे जो है पंचायत द्वारा जो है लिपाई पोताई एवं पेंटिंग कराई जाती है। जी।
अच्छा, मंदिरों की पुताई?
मंदिरों की पुताई कुछ सामाजिक मंदिर हैं तो उनको कुछ समाज वाले कर कर देते हैं और बाकी जो है पंचायत द्वारा कराया जाता है।
क्या नाम लिखते हैं?
मैं गणेश प्रसाद झारिया, ग्राम जगन्नाथर, उप सरपंच।
मंडला से सलीम खान की स्पेशल रिपोर्ट।